हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे palazzo Pant की मोरी का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन, जिसे हम ट्रायंगुलर Cutwork के साथ रेडी करेंगे। तो राउंड वाला Cutwork तो मैंने आपको पहले दिखाया हुआ है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो Cutwork के साथ हम इसमें पट्टियाँ भी स्टिच करेंगे, तो चलिए पहले वो रेडी कर लेते हैं। तो पट्टी बनाने के लिए ये मैंने पैंट में से ही फैब्रिक लिया है और इस पर मैंने पेस्टिंग भी लगा दी है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ ये मैंने कितना चौड़ा लिया है, लगभग सवा इंच चौड़ा कपड़ा लिया है। पहले हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा सा, और उसके बाद ऐसे, और यहाँ पे बिल्कुल इसके किनारे पे एक सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी पट्टी तैयार हो गई है। और ऐसे ही मैंने पहले से ही कितनी सारी पट्टियाँ रेडी करके रखी हैं। और अब हम इससे छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे। लगभग ढाई इंच का मैं एक पीस कट करूँगी। तो ये देखिए ये ढाई इंच है। और अब हमने इसी साइज़ के सारे पीसेस कट कर लेने हैं। तो ये देखिए इन पट्टियों से सारे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। और अब हम इनको इस न्यूज़पेपर के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये न्यूज़पेपर मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये लगभग मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ा लिया है और जिस पे मैंने ये दो मार्किंग की है बिल्कुल सीधी सीधी, ये देखिए। और ये लंबा उतना ही है जितनी हमारी palazzo Pant की मोहरी है। और ये जो मार्किंग की है मैंने लगभग सवा इंच की की है, ये देखिए। तो इसी वाली मार्किंग के ऊपर रख के हमें ये पट्टियों को स्टिच करना है। तो ऊपर से आधा इंच छोड़ते हुए हम पट्टी को रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। और लगभग आधे इंच का गैप ले रही हूँ मैं पट्टी में, आप अपने अकॉर्डिंग गैप ले सकते हैं। पहले हम इनको एक साइड से स्टिच करेंगे। तो ये एक तरफ से हमारी ये पट्टियाँ पूरी स्टिच हो चुकी हैं, ये देखिए नीचे तक। और अब हमने इनको दूसरी साइड से भी ऐसे ही स्टिच कर लेना है, बिल्कुल सीधा सीधा करते हुए। तो ये दोनों तरफ से हमारी ये पट्टियाँ स्टिच हो गई हैं न्यूज़पेपर के ऊपर। और अब हमने क्या करना है, ये जो साइड से एक्स्ट्रा पट्टी और न्यूज़पेपर है ना, उसको हम कट कर देंगे। आधे आधे इंच का मार्जिन लेना हमने सिलाई के साथ साथ, दोनों तरफ से हम इसको कट कर देंगे। तो ऐसे हमने पट्टियों को दोनों तरफ से बराबर बराबर कट कर लिया है। और अब हमने इसके नीचे ट्रायंगुलर Cutwork स्टिच करना है, तो चलिए उसको रेडी कर लेते हैं। तो Cutwork बनाने के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है और ये पैंट का ही सेम फैब्रिक है और इस पर मैंने पेस्टिंग भी लगा दी है।
तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना चौड़ा है, लगभग तीन इंच चौड़ा है और लंबा तो पैंट की मोहरी के जितना ही है। और इस पर मैंने ये दो मार्किंग की है, ये लगभग दो इंच की मार्किंग की है मैंने, आधा इंच ऊपर से छोड़ते हुए और आधा इंच नीचे से छोड़ते हुए। और अब हम अपने Cutwork के लिए इस पर मार्क कर लेते हैं। तो पहला मार्क हम ऊपर वाली साइड से करेंगे दो इंच पे और अब फिर से चार इंच पे, यानी कि दो दो इंच के गैप पे हमें ऐसे मार्क करना है। इस तरीके से एक तरफ हम दो दो इंच के गैप पे मार्क कर लेंगे। और अब हमने क्या करना है, इस साइड पे भी हमें ऐसे ही मार्क करना है। पहला जो मार्क है हम वो एक इंच पे करेंगे ऐसे, और उसके बाद दो दो इंच के गैप पे ही हमें सेम मार्क करने हैं। पहला मार्क एक इंच पे, उसके बाद दो दो इंच का गैप लेना है हमें इस तरीके से। इस तरीके से अगर आप अपना ट्रायंगुलर वाला Cutwork बनाओगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा आपका। और अब हमने ये वाली मार्किंग को मिलाना है आपस में। तो ये देखिए सारा Cutwork ऐसे हमारा ये ड्रॉ हो चुका है। और अब हमने सेम इसके साथ का ही एक फैब्रिक और लिया है पैंट में से ही, ये उतना ही चौड़ा और उतना ही लंबा है। और अब हम इसके ऊपर इसको रखेंगे Cutwork वाले फैब्रिक को बिल्कुल बराबर। तो यहाँ पे हम अपनी मार्किंग के साथ साथ सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमने बिल्कुल अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा दी है। और अब हम इसके बीच वाले फैब्रिक को एक साइड से कट कर देंगे। ये वाली साइड से मैं कट करूँगी। इस तरीके से सिर्फ एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को बीच में से कट कर देंगे। और अब हम इसमें छोटे छोटे कट लगा लेते हैं। तो ये कट हम अपनी सिलाई तक लगाएंगे और ध्यान में रखें आपकी सिलाई ना कटे। और अब हमारे कट भी लग चुके हैं। अब हम इसको पलट लेते हैं। इस तरीके से एक एक करके हम सारे Cutwork को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। आप किसी भी सिलाई या पिन की मदद से इसका कोना बाहर की तरफ निकाल सकते हो ऐसे। ये देखिए कितनी अच्छे से निकल रहे हैं ना, और बहुत ही आसान है ये।
इस तरीके से मैंने सारे Cutwork को पलट लिया है और अब हम इसको अच्छे से प्रेस करके फिनिशिंग दे देते हैं इसमें। तो ये देखिए मैंने इसको प्रेस भी कर दिया है और कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। और अब हम इसको क्या करेंगे, इस पे रख के हमें स्टिच करना है। इसकी ऐसे उल्टी साइड न्यूज़पेपर वाली और Cutwork को ऐसे खोल लेंगे। तो Cutwork को ऐसे खोल के इसके ऊपर रखेंगे और आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे। तो इसको हमने स्ट्राइप्स के ऊपर रख के ऐसे सिलाई लगा दी है और अब हम इसको ऐसे सीधी साइड की तरफ पलट देंगे इस तरीके से। ये देखिए। और अब इसे यहाँ से इसे एक एक पैर अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे इसके बिल्कुल एक किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने इंच हमारा तैयार हुआ है। लगभग तीन इंच हमारा ये पैटर्न रेडी हुआ है। तो आपने क्या करना है, अपनी पैंट की लेंथ तीन इंच कम कट करनी है। और ऐसे सिलाई लगाने से ये देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और पीछे से भी हमारी ये पट्टियाँ गुम हो गई हैं। तो अब हम अपनी पैंट के ऊपर रख के इसको स्टिच करेंगे। तो पैंट की हम सीधी साइड लेंगे और पैटर्न को इसके ऊपर हम उल्टा करके रखेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जो हमने पट्टियों को स्टिच करते हुए लगाई है। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अब हम इसको नीचे की तरफ ऐसे कर देंगे और यहाँ पे एक एक किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये किनारे की सिलाई भी हमारी लग चुकी है और देखिए कितना ब्यूटीफुल हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन तैयार हुआ है। और अब हम नीचे से न्यूज़पेपर को निकाल देते हैं। इस तरीके से न्यूज़पेपर बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो न्यूज़पेपर को हमने पीछे से निकाल दिया है और अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। तो ये ऐसे आ जाएगा रेडी होने के बाद। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना हमारा ये डिज़ाइन। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.